नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। और आज मैं आपको एक ऐसी दिव्य जड़ी बूटी से परिचित कराऊंगा जिस औषधि का नाम है बर्बरी। दोस्तों, इसको बर्बरी के नाम से जानते हैं और इसके मैं अनेक भाषाओं में विभिन्न नाम आपको बताने जा रहा हूं। तो मेरे ये वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक बने रहिएगा, जानकारी बहुत ज़्यादा यूजफुल होने वाली है। हिंदी में इसको बर्बरी, बबई तुलसी, गुलाल तुलसी, काली तुलसी, वन तुलसी या बारबर सब्जा के नाम से जाना जाता है, पहचाना जाता है। संस्कृत में इसको बर्बरी, क्षुद्र तुलसी या फिर बड़ी होने से तुंगी और खरपुष्पा के नाम से जानते हैं, पहचानते हैं। ऐसे इसके पुष्प और इसके पौधे जंगलों में आपको उगे हुए मिल जाएंगे। बरसात के सीजन में ये उगती है। इसके ये जो आप फूल देख रहे हैं, इसके फूल सफ़ेद सफ़ेद कलर के होते हैं और बनावट में ये तुलसी के समान होती है। ये बहुत ज़्यादा खुशबूदार होती है। कई स्थानों पर इस पौधे की पत्तियों की चटनी बना करके प्रयोग किया जाता है। दोस्तों, साथ ही साथ ये आपके बर्र ततैया के जहर को दूर करने में अद्भुत मानी जाती है। बर्र ततैया के जहर को दूर करने के लिए आप इन पत्तियों को ले लें और पत्तियों को लेकर के हाथ से मसल करके और जैसे ही बर्र ततैया काटे, आप उस पत्तियों के सौरस को पत्तियों सहित अगर रगड़ देते हैं तो जहाँ बर्र ततैया बिच्छू ने काटा है वहाँ पर दर्द वेदना शांत हो जाती है। बिच्छू के जहर को करने दूर करने के लिए अद्भुत माना जाता है। आप उस अंग में फिरो दीजिए इसको मसल करके जहाँ बिच्छू ने काटा है तो बिच्छू के जहर को ये बर्बरी, ये बोमई तुलसी खात्मा कर देता है। तुलसी के हैरान करने वाले फ़ायदे मैं आपको बता रहा हूँ। सिर के रोग में तुलसी बहुत ही ज़्यादा अद्भुत है। वन तुलसी के पत्तों के रस को नाक में अगर लेते हैं दोस्तों, जी हाँ, वन तुलसी के पत्तों को पीस ले और एक एक बूंद अगर नाक में डालते हैं तो नाक में डालने से हिस्टीरिया की बेहोशी, सिर के दर्द, साइनस जैसी बीमारियों में विशेष लाभ होता है। आँखों की अगर समस्या है तब आँखों की समस्या में आप वन तुलसी के प्रयोग कर सकते हैं। दोस्तों, ये जो फूल देख रहे हैं, इन फूलों का महत्व बहुत ज़्यादा है और इन पत्तियों को आप तोड़िए और वन तुलसी के पत्तों के रस को ले लीजिए और वन तुलसी के पत्तियों को रस को लेकर के आँखों में अगर लगाते हैं तो आँखों की बीमारी जो है खत्म हो जाती है। आँखों की बीमारी जिसमें लालिमा, आँखों की खुजली, आँखों की बरौली में सूजन इत्यादि खत्म होती है। नाक की बीमारियों में तुलसी का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। नकसीर की शिकायत है, नाक बहती है यानी कि ब्लीडिंग होती नाक में, तब इस औषधि को पीसिए और एक बूंद नाक में डालें तो नाक में डालने से नकसीर यानी कि नाक से बहने वाला खून और जिसको पीनस की शिकायत है, पीनस के रोग में विशेष लाभ करता है, नाक की फुंसी खत्म हो जाती है। यहाँ दोस्तों अद्भुत और चमत्कारी अविश्वसनीय प्रयोग है। अगर आपको लिकोरिया की शिकायत है, धातु रोग की शिकायत है, लिकोरिया की शिकायत है, ऐसे में आप वन तुलसी के इन पत्तों को ले लें और पत्तों को लेकर के पीस लें और फिर उसका रस एक चम्मच दो चम्मच अगर आप खाली पेट सेवन करते हैं और ऊपर से दूध सेवन करते हैं तो ये आपके धातु रोग को ख़त्म कर देता है। लिकोरिया और धातु रोग को दूर करने के लिए अद्भुत माना जाता है। इस औषधि में जो बीज निकलते हैं ना, तुलसी के समान होते हैं, जो देखने में काले होते हैं, लेकिन अगर पानी में डालें, दूध में डालें तो ये फूल करके साबूदाना के समान हो जाते हैं। इन बीजों का प्रयोग आपकी धातु रोग और लिकोरिया को दूर करेगा, कमजोरी खत्म होगी। और इन पत्तियों को आप देखिए, इन पत्तियों को मसल करके एक बूंद अगर कान में डालते हैं या फिर इन पत्तों को लेकर के आप सेंधा नमक और तेल मिला कर के अगर पकाते हैं और उस तेल को अगर एक एक बूंद कान में डालते हैं तो कान का दर्द, साय साय की आवाज़, कान की फोड़ा फुंसी इत्यादि समस्याएं दूर होती हैं। कंठ रोग में आप इस तुलसी के ये जो पत्ते दे, फूल देख रहे हैं, इन फूलों को और बासा यानी कि रूसा अड़ूसा जिसे बोलते हैं, उस फूल और सौंठ को लेकर के आप गर्म जल में पीते हैं अगर, तो ये कंठ रोग में जहाँ पर आपके गले में खराश पैदा होती है और खांसी चलती है इत्यादि समस्याएं खत्म हो जाती हैं। साथ ही साथ अगर आपके अपेंडिक्स की बीमारी है तो अपेंडिक्स में आप इस पौधे की सौरस का सेवन करें और पीस करके दर्द वाले स्थान पर प्रयोग करें। चोट, मोच, दर्द और सूजन में खासकर लाभकारी है ये बोमई बम बन तुलसी, बोमई बर्बरी। बहुत से प्रयोग हैं, मैं आने वाली वीडियो में इसके प्रयोग बताऊंगा। और अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। मिलेगा अगली वीडियो में, धन्यवाद।